Bollywood एक्टर hrithik roshan अपने नए विज्ञापन को लेकर एक बार फिर विवादों से घिर गए हैं। ये ad ऑनलाइन फूड डिलीवरी कंपनी zomato का है। ऋतिक इस एड में उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर का जिक्र करते नजर आ रहे हैं, जिस पर विवाद छिड़ गया है। hrithik roshan के इस नए एड पर धार्मिक भावनाओं को आहत करने का आरोप लगा है। दरअसल जोमैटो के लिए की गई इस एड में hrithik roshan कहते दिखते हैं कि मुझे भूख लगी थी तो मैंने महाकाल से थाली मंगवा ली। महाकाल मंदिर के नाम पर विज्ञापन चलाने से सोशल मीडिया पर बवाल मच गया है, जिसके बाद मंदिर के पुजारी इस विज्ञापन का विरोध कर रहे हैं और पुजारियों ने इस पर कड़ी आपत्ति जताई है। पुजारियों का आरोप है कि महाकाल मंदिर से इस तरह की कोई थाली पूरे देश में तो क्या उज्जैन में भी डिलीवर नहीं की जाती है, बल्कि सिर्फ मंदिर आए श्रद्धालुओं को निःशुल्क में दी जाती है। मंदिर के पुजारियों का कहना है कि ऋतिक और कंपनी ने हिंदू भावनाओं को ठेस पहुंचाई है और हम इसका विरोध करते हैं। यही नहीं, पुजारियों ने hrithik roshan और जोमैटो से माफी मांगने की मांग की है। hrithik roshan की मुश्किलें इस विवाद के बाद काफी बढ़ सकती है और इसका असर उनकी आने वाली फिल्म विक्रम वेधा पर पड़ सकती है। अभी हाल ही में आमिर खान की फिल्म लाल सिंह चड्ढा को सपोर्ट करने पर सोशल मीडिया यूजर्स ने ऋतिक पर अपना गुस्सा निकाला था और ट्विटर पर लोगों ने बायकॉट विक्रम वेधा ट्रेंड कराया था। अब इस विवाद के बाद लोग फिर ऋतिक की फिल्म पर अपनी भड़ास निकाल सकते हैं। Bollywood फिल्मों का हाल किसी से छिपा नहीं है। बायकॉट ट्रेंड के चलते कई बड़ी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर फेल हो रही है। अब hrithik roshan की अपकमिंग movie विक्रम वेधा का इस विवाद के बाद क्या हाल होता है, यह देखना दिलचस्प होगा।